हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं संजीव स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel coin hub India में। दोस्तों जैसे आज आपको पता होगा, आपने थंबनेल देख लिया होगा, ये आपके सवाल जवाब वाली वीडियो है जो कल की डेट में आपने वीडियो पे अपडेट की है। हैश टैग coin hub India लिख के आपने अपना सवाल पूछा है, ठीक है। तो दोस्तों आपने जिस जिसने पूछा है इसमें पाँच लक्की विनर के जवाब है। और आप भी अभी कोई अपना सवाल पूछना चाहते हो तो हैश टैग coin hub India लिख के इसी वीडियो के नीचे पूछ सकते हो। कल की डेट में आप पाँच लक्की विनर में आते हो तो आपकी वीडियो अपडेट हो जाएगी, ठीक है। कोई भी सवाल पूछ सकते हो वर्ल्ड के किसी भी कॉइन पे, या नोट हो या gold coin हो या आपके पास नोटों की गड्डियाँ पड़ी है उसके बारे में बस फुल इन्फॉर्मेशन जरूर लिखना है हैश टैग coin hub India के आगे। और प्लीज़ दोस्तों एक ही सवाल पूछना, एक, ठीक है, एक ही पूछोगे तभी भी आपका आएगा और रिप्लाई मैं दे पाऊँगा। तो पहला सवाल पूछ, पता किसने पूछा है देखते हैं। पहला सवाल पूछा है नंदलाल कृपलानी जी ने। Hash tag coin hub India, one rupees steel coin है इनके पास, नृत्य मुद्रा का है और इसमें ये पूछना चाह रहे हैं कि कौन सा सिक्का होता है वैल्यू वाला इसमें। ठीक है, मैं आपकी हेल्प कर देता हूँ, मगर दोस्तों ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा ख़ास है और इसमें काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है आपको, डिटेल इन्फॉर्मेशन, ठीक है। थोड़ी वीडियो ज़रूर लंबी होएगी ये वाली, मगर आपको काफ़ी ज़्यादा इसमें फ़ायदा होगा क्योंकि बहुत अंदर से डिटेल डीप जाके मैंने आपके लिए डीप डिटेल निकाली है जो आप लोगों का फ़ायदा हो पाए, ठीक है। अब जो इन्होंने पूछा है इसमें मैं आपको थोड़ा सा डीप जाके बता रहा हूँ। देखिए आपके पास ये वन रुपीज़ होगा तो इसमें थोड़ी डिटेल जान लेते हैं। तो दोस्तों इसके मेटल की बात करें तो स्टेनलेस स्टील है और वेट की बात करें तो पाँच ग्राम का लगभग कॉइन होगा ये। शेप इसकी राउंड होगी, ठीक है। भारत की चारों मिनटों की तरफ से आए थे ये 2007 से 2011 तक, ठीक है। मगर ये इसमें जितने भी कॉइन आए हैं 2007 से 2011, ये सब के सब नॉर्मल कैटेगरी के कॉइन है। वैल्यू चल रही है यूएनसी में पाँच रुपये से ज़्यादा नहीं है, ठीक है। मगर इसमें जो खास कॉइन है, जो रेयर वैरायटी के कॉइन आते हैं, ठीक है, वो आप एक बार देख लीजिए कि आपके पास ये वाले कॉइन है तो उनकी बिल्कुल वैल्यू है कॉइन की दुनिया में, ठीक है ना। कॉइन मार्केट में अच्छी वैल्यू आपको मिल सकती है। तो देखिए मैं कौन से सिक्के आपको दिखा रहा हूँ। पहला ये कॉइन देखिए, ठीक है, एरर कॉइन है, डाई शिफ्टिंग एरर है इसमें। तो ऐसे कॉइन भी आपके पास है तो आप रखिए, अच्छी कीमत होती है। लोग ऐसे कॉइन को फेंक देते हैं, बेकार है, तो नहीं, ये आपको बहुत अच्छी कीमत दिला सकता है, ठीक है। ऐसे कॉइन की कीमत जाती है डेढ़ सौ से साढ़े पाँच सौ रुपये के बीच में रहती है, ठीक है, वन रुपीज़ की। अब दोस्तों एक बार आप ये देखिए, ठीक है, Hyderabad mint वन रुपीज़ 2008 का है। दोनों सिक्के आपके सामने रखे हैं और दोनों में फ़र्क देख लीजिए।
ये सर्कल के माध्यम से आप फ़र्क देख सकते हैं, ठीक है। इसमें एक रेयर वैरायटी आती है। आप लोगों के लिए मैंने ये भी कवर कर दी है कि आप लोगों का बस फ़ायदा होना चाहिए। ऐसे सिक्के आपके पास पड़े हैं तो आप चेक करें, उसमें ऊपर वाला Rare coin है, ठीक है, टाइप वन, और नीचे वाला नॉर्मल है। आप इसमें डिटेल इंफॉर्मेशन स्क्रीनशॉट लेके फ़ोटो खींच लीजिए और पढ़ लेना, ठीक है ना। क्योंकि ज़्यादा डीप जाऊंगा तो दोस्तों आगे सवाल और भी कवर करने हैं, तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो आशा करता हूँ नंदलाल जी आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। काफ़ी अच्छा सवाल पूछा था आपने, जो लोगों की हेल्प हो पाएगी इससे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कवर कर लेते हैं किसका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कॉइन जी ने, hashtag coin of India, I have one pi ninety fifty four इनके पास कॉइन है और ये वैल्यू जानना चाह रहे हैं। तो आपने इसमें mint नहीं लिखी, ठीक है, मैं फिर भी आपको वैल्यू बता रहा हूँ, देखिए। तो आपके पास ये वन पाई होगा, ठीक है। मेटल की बात करें तो ब्रॉन्ज है इसमें, थिकनेस इसकी 1.14 mm है। वेट की बात करें तो लगभग तीन ग्राम का कॉइन है, ठीक है। शेप इसकी राउंड है। ये आए थे बम्बई, Hyderabad और कैलकाटा की mint से, ठीक है। 1950 से 1955 तक आए हैं। काफ़ी रेयर कैटेगरी के इसमें कॉइन आते हैं, मगर डीप हो जाएगी वीडियो, ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं बस आपके सवाल को कवर कर रहा हूँ। और इसके लिए अलग वीडियो, दो वीडियो अपडेट कर चुका हूँ अपने चैनल पे। किसी के पास ऐसे सिक्के हैं तो आप वीडियो देख लीजिए, ठीक है। इनका सवाल जो इन्होंने पूछा है उन्नीस सौ चौवन का, तो ये बॉम्बे, Hyderabad और कैलकाटा तीनों mint की तरफ से आए थे। इसमें सिर्फ Hyderabad mint रेयर कैटेगरी की mint है, ठीक है, काफ़ी रेयर है। उसकी वैल्यू है तीन हज़ार रुपये, ठीक है। अब Hyderabad mint को आप कैसे पहचानेंगे, मैंने वीडियो अपडेट करी थी, आप देख लेना। और फिर भी मैं आपको थोड़ा आइडिया देता हूँ। इसमें जो डायमंड होगा बीच में से कटा होगा, लाइन खिंची होगी, ठीक है। दोनों तरफ या एरो का सिंबल समझ लेना, उससे आप पहचान पाएंगे ये Hyderabad mint है, ठीक है ना। तब उसकी कॉइन की कीमत आपको यूएनसी में मिल सकते हैं तीन हज़ार रुपये। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कवर कर लेते हैं किसका है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है सायरा इरफान जी ने, तो हैशटैग coin India 2019 का वन रुपीज़ का इनके पास सिक्का है और ये वैल्यू जानना चाहते हैं, तो मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए। तो आपके पास ये कॉइन होगा वन रुपीज़ का। इसके मेटल की बात करें तो स्टेनलेस स्टील है और वेट की बात करें तो चार ग्राम का है। थिकनेस इसकी one point four four M M है। शेप इसकी राउंड है। अपने भारत में 2011 से 2019 तक आए हैं ये, भारत की चारों मिनटों की तरफ से आए हैं, ठीक है। मगर इसमें भी मैं वही बात कहना चाहूँगा आपको, इसमें जितने भी आए हैं मिनटों की तरफ से 2011 से 2019 तक सब नॉर्मल कैटेगरी की हैं। बस इसमें आपके पास एरर वैरायटी या डाई शिफ्टिंग वैरायटी या नो प्रिंट वैरायटी हो तो उसी की वैल्यू है, ठीक है। बाकी सब कॉइन नॉर्मल कैटेगरी के कॉइन है, वैल्यू जाती है यूएनसी में पाँच रुपये, ठीक है।
ये मैं आपके लिए थोड़ा लगा रहा हूँ डीपी, यहाँ पे देख लेना आप पिक्स में ऐसे कॉइन आपके पास है तो उनकी वैल्यू बिल्कुल है, ठीक है ना। बाकी सब नॉर्मल कैटेगरी के कॉइन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन कवर कर लेते हैं किसका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है सुनील जी ने, hash tag coin of India I have, इनके पास कॉपर कॉइन है 1920 का, khengar ji कुछ का, ठीक है। इन्होंने वेट बताया है 6.38 ग्राम और इसका डायमीटर बताया है 20.8 ग्राम, आठ एम एम, ठीक। और इन्होंने थिकनेस बताई है 3 एम एम। तो ये वैल्यू जानना चाहते हैं तो मैं बता रहा हूँ आपको, और आपको ऑक्शन हाउस में भी बिकता हुआ दिखा रहा हूँ, तो देखिए एक बार। हाँ जी, ये देखिए आपका ये कॉइन होगा आपके पास, तो इसको प्रिंसली स्टेट्स के कॉइन बताते हैं, ठीक है ना। ऊपर आप देख पा रहे होगे जॉर्ज फाइव भी लिखा हुआ है। तो ये 1976, 1977 और 1920 में ये कॉइन चलते थे, ठीक है। सॉरी दोस्तों, इसमें 1920 में चलते थे ये, जो कॉइन की इसमें इंफॉर्मेशन मैं पढ़ रहा हूँ, थोड़ी इसमें गलती करी हुई है इन लोगों ने, तो ये 1920 में थे। सुनील जी, जैसे आपने डायमीटर बताया बिल्कुल सही बताया आपने, सेम वही है सारा कुछ। अब इसके वैल्यू की बात करें तो एक बार आप ये देख लीजिए ऑक्शन हाउस में कितने का सेल हुआ है। ये आप देख सकते हैं, आज से 2-3 साल पहले ये बिका है ढाई सौ रुपये में, ठीक है ना। अब आज की वैल्यू के हिसाब से 300 से 500 रुपये के बीच में यूएनसी में न्यू कॉइन है आपके पास तो 500 रुपये आपको मिल सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कवर कर लेते हैं किसका है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है दीपक गुप्ता जी ने, hash tag coin media, sir मैं Noida और मुंबई mint के सिक्के पहचान नहीं पाता हूँ, तो इनकी पहचान पूछ रहे हैं। ठीक है, मैं आपको इसके पहचानने का एक तरीका बता देता हूँ, तो आप स्क्रीनशॉट ले लेना, थोड़ा सा टाइम लगेगा पहचानने में, मगर आप समझ जाएंगे आसानी से, ठीक है। तो देखिए, पहले आप ये देखिए, ऊपर कैलकाटा mint है, उसमें कोई mint मार्क नहीं होता। नीचे जो मुंबई mint है सेकंड नंबर पे डायमंड mint होती है आम सिक्कों पे, और ये बी mint मार्क और ये एम और ये यू, ये यूएनसी प्रूफ सेट पे होता है, ठीक है, ये mint मार्क। जो आम चलन में सिक्के आते हैं, जो आप ये देख रहे होंगे, ये डायमंड mint बना हुआ है सेकंड नंबर पे, ठीक है। और जो Noida mint है वो देख लीजिए आप, डॉट mint मार्क होता है, सिर्फ Noida का डॉट ही होता है। और जो Hyderabad mint है, इसमें आप देख सकते हैं कि ये पहले चलती थी एक, वो मैं जो अभी बताया था घोड़े वाले सिक्कों में, तो वो Hyderabad mint का है। अभी जो चलती है वो स्टार mint है जो लास्ट में है, ठीक है। और जो ये बीच में डायमंड mint मार्क है Hyderabad में, और बीच में इसमें एक छोटा सा छेद दिख रहा होगा आपको, ठीक है। ये तीनों Hyderabad mint है, ठीक है। अब मैं आगे दिखा रहा हूँ, आप उससे भी समझिए। ये इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आपको समझने में बहुत आसानी होगी, ठीक है ना। मुंबई, कैलकाटा, Hyderabad और Noida.
लिखा हुआ है मुंबई का डायमंड, कोलकाता का नो mint मार्क और Hyderabad का स्टार और Noida का डॉट, ठीक है। आप सिक्के में भी देख के समझिए आप, कई लोगों को पता नहीं है mint मार्क क्या होते हैं, तो वीडियो वैसे मैं अपडेट कर चुका था, एक वीडियो फुल इंफॉर्मेशन के साथ है, फॉरेन कंट्री की भी बताई है मैंने उसमें, ठीक है। आप चैनल पे जाएंगे तो आपको दिख जाएगी। इसमें आप देख सकते हैं 1989 के नीचे स्टार mint मार्क मतलब Hyderabad, 1999 Mumbai mint mark, diamond mint mark दिख रहा होगा, 1989 नीचे डॉट mint मार्क मतलब Noida का, और ये 2002 बगल में कोई mint मार्क नहीं है, नो mint मार्क मतलब कोलकाता, ठीक है। इसका भी स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, बहुत ज़्यादा आसानी होगी आपको समझने में। आशा करता हूँ वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी, तो एक लाइक ज़रूर कर देना, मेरा हौसला बढ़ाइए आप लोग, क्योंकि आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत रखती हो, इतना डीप जाना पड़ता है ऐसी ऐसी इंफॉर्मेशन निकालने के लिए, जो आज की करंट वैल्यू चल रही होती है वो भी निकालनी पड़ती है, ठीक है दोस्तों। और रोज़ की एक वीडियो अपडेट करने में भी बहुत बड़ी बात है, मैं फिर भी दो वीडियो आपके लिए अपडेट करता ही हूँ, बस आपको हेल्प हो जाए, आपकी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाए, ठीक है ना। डेली बेसिस पे आपके लिए ला रहा हूँ वीडियो, तो एक लाइक कर देना, दोस्त यारों में ज़रूर शेयर करिए जो उनको भी वैल्यू पता लगे, ठीक है दोस्तों। अब मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। Okay bye, take care.